आज मैं बहुत ही स्वादिष्ट दानेदार लड्डू की रेसिपी लेके आई हूँ और ये बना है चना दाल से। तो आइए बनाते हैं लड्डू। हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ Nanda Vaishnav, अपने यूट्यूब चैनल Nanda ki cg bastar recipes में आपका स्वागत करती हूँ। मेरी वीडियो अच्छी लगती है तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। तो आज मैं चना दाल से लड्डू बना रही हूँ। तो देखिए यहाँ एक कटोरी जितना चना दाल ले ली हूँ। तो आइए इसे अच्छे से धो लेते हैं। तो इसे धो करके ही हमको भिगाना होता है। तो इसे कम से कम दो तीन बार मैं अच्छे से धो ली हूँ और यहाँ पर पानी डाल करके इसे दो तीन घंटे के लिए अच्छे से भीगने दूँगी। जब ये भीगेगी ना तो डबल हो जाएगी। तो इसे मैं दो तीन घंटे के लिए ढक के छोड़ देती हूँ अच्छे से फूलने के लिए। तो यहाँ पर देखिए दो तीन घंटा हो चुका है। तो मैं इसे खोल कर देख लेती हूँ। तो यहाँ पर देखिए ये साइज़ में डबल हो जाती है फूल करके देखिए। तो इसका सारा पानी हम हटा देंगे और बिल्कुल भी पानी नहीं डालेंगे और उसे पीस लेंगे। तो इसका पानी मैं फेंक देती हूँ। तो यहाँ पर देखिए पूरा पानी हटा ली हूँ और बिना पानी डाले ही हमको पीसना है। तो थोड़ा-थोड़ा ही पीसना है, एक बार में ज़्यादा नहीं पीसना है और थोड़ा-थोड़ा चलाते हुए से पीसना है, एकदम चिकना नहीं करना है। तो बस मैं इसे पीस लेती हूँ अब। तो यहाँ पर देखिए मैं इसे पीस ली हूँ और थोड़ा दरदरा ही पीसना है, एकदम ज़्यादा चिकना नहीं करना है। तो दिखाती हूँ मैं आपको। तो इतना ही दरदरा रखना है और यहाँ पर घी भी अच्छे से मेल्ट हो गई है, गर्म हो गई है। तो यहाँ पर मैं इसे फ्राई कर लूँगी अच्छे से। तो ये नया तरीका है, इस तरीके से भी हम लड्डू बना सकते हैं और ये अच्छे से घी में फ्राई हो जाती है। तो अच्छा सा हमको लाल लाल मस्त से फ्राई कर लेना है। तो इस तरीके से ही सारे पीसी हुई चना दाल को इस तरीके से बड़े के आकार में या पकोड़े के आकार में आप फ्राई कर सकते हैं। और अच्छा एकदम ज़्यादा लाल फ्राई करना है, लेकिन जलाना नहीं है हमको फ्राई, लेकिन अच्छे से करना है। तो यहाँ पर दोनों तरफ से अल्टी पल्टी करके अच्छा से हम फ्राई कर लेंगे ताकि कच्चा ना रहे। तो इस तरीके से फ्राई कर लेते हैं। और इससे पहले भी मैं motichur ke laddu की रेसिपी शेयर कर चुकी हूँ और उसे मैंने बेसन से बनाई है, वो भी बहुत टेस्टी लगती है, आप उसे भी देख सकते हो। तो देखिए इस तरीके से फ्राई कर लेना है। तो मैं इसे निकाल लेती हूँ और ऐसे ही सबको फ्राई कर लेना है हमको। तो देखिए कितना अच्छा से फ्राई हो गया है। बस फ्राई करना है अच्छे से दोनों तरफ, जलाना नहीं है हमको। तो तेज़ करके मीडियम कर देना है आँच को ताकि ज़्यादा तेज़ में जले नहीं। तो ऐसे ही देखिए सारी तैयार कर ली हूँ और इसे अब ठंडा होने देंगे थोड़ा, उसके बाद तोड़ करके मिक्सी जार में पीस लेंगे। तो ये देखिए थोड़ा सा ठंडा होने के बाद मैं इसे तोड़ रही हूँ। इस तरीके से देखिए अभी भी ये हल्का हल्का गर्म है, तो मैं इसे थोड़ा और ज़्यादा ठंडा होने दूंगी, गर्म में नहीं पीसना है हमको। तो यहाँ पर मैं थाली में फैला दी थी ताकि जल्दी ठंडा हो जाए। अब मैं थोड़ा-थोड़ा जार में डाल करके पीस लूँगी, एक ही बार में सबको नहीं पीसना है। तो सबको पीस लेती हूँ अब मैं।
देखिए, और भी मिठाइयों की रेसिपी मेरे चैनल पे है। इसी तरीके से मैंने पीड़िया भी बनाई थी, एक छत्तीसगढ़ी मिठाई है, उसे भी आप देख सकते हैं, वो भी बहुत टेस्टी लगती है। यहाँ पर देखिए, ये पीस करके तैयार हो चुकी है। तो देखिए कितना अच्छा सा दानेदार पीस करके तैयार की हूँ मैं। तो ऐसे ही हमको पीसना है, एकदम चिकना नहीं पीसना है, रोक रोक के पीसना है हमको जार को, एक ही बार में तेज नहीं चलाना है। तो यहाँ पर मैं कढ़ाई में दो चम्मच जितना ही घी डाल रही हूँ, क्योंकि इसे पहले ही हम पकौड़े की तरह फ्राई कर चुके हैं। तो जो अंदर का हिस्सा होता है बस उसी के लिए ही इसे हम थोड़ा और भून रहे हैं। तो थोड़ी देर ही भूनना है, दो से तीन मिनट ही लगेगा इसे, ज़्यादा टाइम नहीं लगता है। तो इसलिए मैं यहाँ पर कम घी ली हूँ। आप यदि ज़्यादा घी भी ले सकते हैं, यदि ज़्यादा बना रहे हैं तो तो जितनी क्वांटिटी में आप बनाएंगे उसके अनुसार घी ले सकते हैं। तो कम ज़्यादा घी आप अपने अनुसार देखकर कर सकते हैं। यहाँ मैं थोड़ी सी बना रही हूँ, इसीलिए ज़्यादा घी का यूज़ नहीं कर रही हूँ। तो यहाँ पर देखिए बराबर से हमको चलाते हुए से इसे अच्छे से भून लेना है। कच्चापन रहेगा तो स्वाद अच्छा नहीं आता। तो यहाँ पर ये भून गई है देखिए। तो यहाँ पर मैं एक थाली में इसे खाली कर देती हूँ और हम चाशनी बना लेंगे, क्योंकि मैंने चाशनी नहीं बनाई है अभी तक से। तो आइए चाशनी बनाते हैं। तो यहाँ पर डेढ़ कटोरी जितना ही मैं चीनी डाल रही हूँ और इसी कटोरी से नाप के एक कटोरी मैं इसमें पानी डाल दूँगी। और यहाँ पर देखिए फूड कलर डाल रही हूँ, तो लड्डुओं में कलर अच्छा आ जाता है इसीलिए डाल रही हूँ मैं। तो मैं आधा चम्मच जितना ही डाल रही हूँ फूड कलर, ज़्यादा नहीं डाल रही हूँ। तो देखिए इसे अच्छे से हम चाशनी को पका लेंगे, थोड़ा चिपचिपा सा कर लेंगे, एक दो तार का हमको नहीं बनाना है। तो यहाँ पर मैं थोड़ा चेक कर लेती हूँ हमारा चाशनी बना है कि नहीं। तो ये देखिए थोड़ा चिपचिपा सा बना है, मतलब ये बन चुका है। तो आइए हम ये भुनी हुई जो चना दाल का पाउडर है उसे भी डाल देते हैं और इसे अच्छे से हम पका लेंगे। और जब इस चाशनी में ये अच्छे से पकती है ना, तब ये अच्छे से फूल जाती है और फूलती है, तब दानेदार लड्डू तैयार होती है। तो ये बहुत ही सरल तरीका है लड्डू बनाने का और बिगड़ने का भी कोई चांस नहीं है। तो आप लोग भी इस तरीके से ज़रूर ट्राई कीजिए। तो ये देखिए यहाँ पर लगभग बराबर मैं चलाते ही जा रही हूँ और जल्दी से ये तैयार हो जाता है, बिल्कुल भी टाइम नहीं लगता। तो ये देखिए पूरा सोख लेती है ये इस तरीके से। तो बिल्कुल ये तैयार है देखिए। बस अब इसे मैं दूसरे थाली में पलट दूँगी। तो यहाँ पर देखिए मैं थाली में इसे निकाल ली हूँ और थोड़ा सा ठंडा होने दूँगी क्योंकि ये बहुत ज़्यादा गर्म है अभी। और यहाँ पर मैं एक चम्मच जितना घी डाल दे रही हूँ और इसे अच्छे से मिक्स कर दूँगी। तो ऊपर से जब ऐसे घी डाल देते हैं ना, तो लंबे समय तक हमारा लड्डू नरम बना रहता है। और यहाँ पर मैं पम्पकिन सीड्स डाल रही हूँ, इससे अच्छा दिखता है, टेस्ट भी अच्छा आता है, है ना। तो यहाँ पर अच्छे से मिक्स कर रही हूँ और अभी भी ये हल्का गर्म है, तो बस गरम गरम में हमको बना लेना है।
क्योंकि ये ठंडा होके सेट होने लगता है, तब हम आकार नहीं बना सकते। तो इसीलिए हमको हल्का गर्म में ही लड्डुओं को तैयार करना रहता है। तो आपको जितना भी बड़ा बनाना है उसके अनुसार आप बना सकते हैं। तो ये देखिए बढ़िया से ये बन रही है। ये देखिए लड्डू बढ़िया से दानेदार बन करके तैयार हुई है और ये बहुत सरल तरीका है। तो ऐसे ही मैं सारे लड्डुओं को बना करके तैयार कर लूँगी। तो यहाँ पर एक लड्डू और बना कर दिखा रही हूँ आप लोगों को। देखिए इस तरीके से बहुत आसान है। तो आप लोग भी राखी में, गणेश चतुर्थी में, दिवाली में ये लड्डू ज़रूर ट्राई कीजिए। इसे बनाना बहुत ही आसान है। और मेरी वीडियो थोड़ी भी यूज़फुल लगी हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, नोटिफिकेशन बेल को दबा दीजिए और ऑल को सिलेक्ट कीजिए ताकि आने वाली वीडियो की जानकारी आपको सबसे पहले मिल सके। तो जल्द मिलती हूँ एक नई वीडियो में, तब तक के लिए बाय।